अभिवादन स्वीकार कीजिए BRAJESH MISRA का। आप देखना शुरू कर चुके हैं THEDEBATE. बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH का चुनाव है तो जाहिर सी बात है कि वायदों की बौछार है, और बौछार थोड़ी मोड़ी नहीं, बहुत बड़ी है। राजनीतिक दल जब चुनाव लड़ने आते हैं तो अपने साथ वायदों की एक बड़ी गठरी लेकर आते हैं और ऐसा पोज करते हैं कि जैसे वो सब कुछ जनता को फ्री में और बड़ी आसानी से दे देना चाहते हैं। पर बहनों भाइयों, अनुभव ये कहता है एक मतदाता के रूप में, एक पत्रकार के रूप में, कि दरअसल जो ये वायदे हैं, इन वायदों का क्या और वायदे कितना पूरे होते हैं ये देखने की बात है। क्योंकि अमूमन इस जो राजनीतिक वायदे चुनाव के पहले किए जाते हैं, अधिकांश राजनीतिक दल उन वायदों पर पूरी तरह खरे नहीं उतरते हैं। कभी-कभी तो आंशिक और कभी-कभी तो पूरी पूरा भी नहीं। तो इस बार चुनाव में जो चार बड़ी मेजर स्टेक होल्डर्स हैं UTTAR PRADESH के, उन्होंने क्या ऐलान किया हुआ है और उनके ऐलान के राजनीतिक निहितार्थ क्या हैं और क्या जनता को वो पसंद आएंगे, हम इस विषय पर आज चर्चा करने वाले हैं। बहन भाइयों, आप जब चुनाव को बहुत थोड़ा सा वक्त शेष है UTTAR PRADESH में, उस वक्त चुनावी वायदों की बारिश हो रही है और बारिश थोड़ी मोड़ी नहीं, जमकर मूसलाधार बारिश है। लेकिन याद रखिएगा, ये बारिश वायदों की है, इसका हकीकत की बारिश से कोई वास्ता नहीं होता है। राजनीति में जो कहा जाता है दरअसल वो किया नहीं जाता, और जो किया जाता है वो कहा नहीं जाता, और जो किया वो करा जाता है वो दिखाई नहीं देता है। अधिकांश राजनीतिक दल यही करते हैं, चुनाव के पहले मतदाताओं को बहुत ही लुभावने वाले प्रस्ताव रखते हैं, लेकिन ये मतदाताओं को तय करना है कि उन प्रस्तावों को लेकर उनकी प्रतिक्रिया क्या है और एक्चुअल में जनता क्या चाहती है। अब आइए मैं एक एक करके पहले चारों स्टेक होल्डर्स जो बड़ी पार्टियां हैं उनकी वो क्या चाहते हैं, वो क्या वायदे हैं उनके, इसके बारे में बात कर लेते हैं। Ruling party Bharatiya Janata party का जनता से वायदा है कि अगर वो सत्ता में दोबारा वापस लाए तो सबको फ्री लैपटॉप, मोबाइल और इसके अतिरिक्त दोगुना फ्री राशन, जी हाँ, राशन दोगुना फ्री दिया जाएगा, सबको आवास मिलेगा, सबको शौचालय मिलेगा, 24 घंटे बिजली मिलेगी, अच्छी कानून व्यवस्था मिलेगी, पेंशन और दूसरी चीज़ों पर भी सर, भी भारतीय जनता पार्टी विचार कर रही है। जो उसकी सबसे राइवल पार्टी है, जो मजबूत टक्कर देती फिर रही है, समाजवादी पार्टी, उसके पास वायदों की एक बड़ी पोटली है। उस पोटली में क्या है? उस पोटली में दो गुना अनाज फ्री राशन, तीन गुना पेंशन जो अभी मिल रही है वृद्धों को, महिलाओं को, या जो भी पेंशन सरकारी जा रही है वो तीन गुना की जाएगी, 300 यूनिट तक बिजली फ्री दी जाएगी, लाखों रोजगार दिए जाएंगे। नौकरी के अवसर की बात बीजेपी ने भी की है, समाजवादी पार्टी ने की है। एक बात और अखिलेश यादव ने कही है कि उनकी जितनी भी रुकी हुई भर्तियां हैं UTTAR PRADESH के भीतर उन्हें बहाल किया जाएगा और पुरानी पेंशन व्यवस्था जो खत्म हो गई है उसको बहाल किया जाएगा, उसे वापस लाया जाएगा। इसके अतिरिक्त नए एक्सप्रेसवे और पुरानी पेंशन बहाली, ये समाजवादी पार्टी के प्रमुख मुद्दा है। बीएसपी नाराज है, मायावती ने आज नाराजगी भरा ट्वीट किया है और कहा है कि भाजपा, सपा और कांग्रेस के लुभावने वायदों से जनता सतर्क रहे। वायदे जयंत चौधरी ने भी किए हैं, एक करोड़ रोजगार के, किसानों के लिए उन्होंने कई वायदे महत्वपूर्ण किए हुए हैं, युवाओं के लिए भी जयंत चौधरी ने कई वायदे किए हैं, लेकिन इनके वायदों को समाजवादी पार्टी में निहित माना जाए। तो बीएसपी नाराज है कि ये लोग झूठे वायदे कर रहे हैं और ये वायदों को पूरा नहीं करते हैं, और मायावती का ही कहना है कि वायदे पूरा करना सिर्फ वो जानती हैं और कोई नहीं। अब आइए प्रियंका गांधी। प्रियंका गांधी का वायदा है चालीस परसेंट टिकट महिलाओं को, तीन सिलेंडर मुफ्त, स्कूटी मुफ्त, मोबाइल मुफ्त, लैपटॉप मुफ्त, टैबलेट मुफ्त, आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों की सैलरी दस हजार, महिलाओं को नौकरी में प्राथमिकता, तमाम और भी लोक लुभावन घोषणाएं की हैं। प्रियंका गांधी सात प्रतिज्ञाएं कर रही हैं और हर प्रतिज्ञा के लिए वो एक रैली करती हैं। अभी मुरादाबाद में की उन्होंने स्कूटी बांटी तो मायावती उस पर भी थोड़ा नाराज है। आम आदमी पार्टी तीन सौ यूनिट बिजली फ्री, सबको फ्री इलाज, अस्पतालों का अच्छा अपग्रेडेशन, बेहतरीन स्कूल और दिल्ली का विकास मॉडल, ये उनका एक खाका है जो उन्होंने तैयार किया और नौकरियां बांटने का प्रस्ताव है। लेकिन चूंकि अभी वो प्राइमरी लेवल पर समाजवादी पार्टी के साथ बातचीत में इंगेज हैं, इसलिए हम उनको भी मानते हैं कि वो भी समाजवादी अलायंस का एक में उनको निहित कर लिया जाए। तो यानी ये वायदे आपके समक्ष अब मौजूद हैं, मैंने तस्वीर प्रस्तुत कर दी। इन तस्वीर को के बाद अब आपको आकलन करना है कि किस पॉलिटिकल पार्टी से आपको क्या चाहिए और कौन सी पॉलिटिकल पार्टी अपने वायदों को पूरा करने में सक्षम है और किसका वायदों को पूरा करने का इतिहास है। जब आप किसी व्यक्ति का, किसी संस्था का, किसी कंपनी का, किसी पॉलिटिकल पार्टी का आकलन करते हैं तो आप उसके अतीत से उसका आकलन करते हैं कि उसका पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड क्या है। अब वक्त आ गया है जनता का कि वो पॉलिटिकल पार्टियों के ट्रैक रिकॉर्ड देखे, उन्हें चेक करे, महसूस करे और फिर अपने हिसाब से उसको तय करे कि कोरोना काल में उसने क्या परेशानियां झेली थी, जॉब्स की क्या पोजीशन है, महंगाई कैसे कम होगी जो इस वक्त सबसे बड़ी समस्या के रूप में विद्यमान है। सिर्फ आम आदमी, गरीब, सैलरी पेशा, निम्न मध्यम वर्ग, मध्यम वर्ग, गरीब तबका, किसान, मजदूर, इस महंगाई से सब कोई परेशान है, ये कैसे कम होगी, ये बड़े मुद्दे हैं। आज मैं विस्तार से इन सब चीज़ों पर जिक्र इसलिए कर रहा हूं ताकि आपके समक्ष स्थिति स्पष्ट रहे कि अब जब चुनाव आ रहा है तो पॉलिटिकल पार्टियों के काउंटर पर आपके लिए क्या क्या है। आपको तय करना है कि उनमें से कौन सी चीज़ लेनी है, कौन सी चीज़ छोड़नी है, और इसका इस्तेमाल आपको बहुत बुद्धिमत्तापूर्ण तरीके से करना होगा, बिना किसी प्रोपोगंडा में आए, ताकि हम UTTAR PRADESH के कोर इशूज, रियल इशूज, जो आम आदमी, गरीब आदमी, नौकरी पेशा, छोटे काम धंधे वाला व्यक्ति, ये जो झेल रहे लोग हैं, ये जो परेशान उत्पीड़ित क्लास है, हम इसका जीवन स्तर कैसे उठाएं, और अपनी प्राथमिकताओं को पर हम कैसे टिके रहें। अगले नब्बे दिन हमारी ये आपकी जिम्मेदारी होगी। हमारी आपकी मतलब मीडिया की, हमारी आपकी मतलब आम आदमी की, हमारी आपकी मतलब UTTAR PRADESH के मतदाताओं की। कुछ बयान सुने आप, फिर आज की डिबेट बहुत ही दिलचस्प है।
2017 के पहले यही UTTAR PRADESH था जिसके बारे में ये मान्यता थी कि अगर कहीं से भी जाना हो, अगर कहीं पे आपको सड़कों पर गड्ढे दिखाई दें और सायकाल सूर्यास्त के बाद कहीं से अंधेरा दिखाई दे तो मान लो UTTAR PRADESH की सीमा आ चुकी है।
नई पीढ़ी को अच्छी पढ़ाई करा दें तो हो सकता है दुनिया में वो न जाने क्या क्या कर करके दिखा दें। जो सरकार में बैठे हैं उन्हें धुआं उड़ाने में ही फुर्सत नहीं है।
अगर हमारी सरकार आएगी, अगर हमारी सरकार आएगी तो चाहे कोई भी बीमारी हो, दस लाख रुपए का इलाज सरकार मुफ्त में कराएगी।
तो अब चूंकि चुनाव चढ़ना शुरू हुआ है, अगला अस्सी से पचासी दिन बेहद महत्वपूर्ण है। इसी में इलेक्शन कैंपेन है, इसी में वोटिंग भी होगी और इसके बाद काउंटिंग भी होगी। तो अगले अस्सी पचासी दिन UTTAR PRADESH की राजनीति में बहुत गर्मी आने वाली है इस भयानक ठंड में। तो मामला बड़ा दिलचस्प है, तो हमें बहुत ही तैयार रहना है। मेरे साथ भारतीय जनता पार्टी से ओपी पांडे मौजूद हैं, सुचि विश्वास कांग्रेस से हैं, फैजान खान।